राधे राधे, Shree ji ki kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं murar ke kabab. ये कबाब बहुत ही स्वादिष्ट बने हैं, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। कबाब बनाने के लिए हमने एक किलो मोटी वाली murar ली है। अब देखिए murar को इस तरह से पतला पतला छील लेते हैं। तो देखिए इस तरह से पतला पतला छील लेना है। अगर आपके पास मोटी वाली murar नहीं है, पतली वाली है, तो आप उसको भी ले सकते हैं। इसको कमल ककड़ी भी कहते हैं। तो ये देखिए हमने सारी murar को छील लिया है। अब हम गोल गोल साइज में इस तरह से काट लेंगे। इसी तरह से हम पतले पतले पीसेस के कर लेते हैं, मीडियम साइज के, ज़्यादा मोटे नहीं काटेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से murar को कट कर लिया है गोल गोल साइज में। अब हम एक बाउल लेंगे और सारी murar को बाउल में डाल देंगे और पानी डालकर अच्छे से वॉश कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से दोनों हाथों से मल मल कर murar को अच्छे से वॉश कर लीजिए। कभी कभी क्या होता है, murar में मिट्टी बहुत होती है, तो आप गर्म पानी में कटी हुई murar को डाल दीजिए तो सारी मिट्टी नीचे बैठ जाएगी और अच्छे से murar को साफ कर लीजिए। तो देखिए murar को हमने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब ये बचे हुए पानी को हम फेंक देंगे। तो देखिए murar कितने अच्छे से साफ हो गई है। अब हम कुकर लेंगे, कुकर में कटी हुई murar को डाल देंगे। इस तरह से हमने सारी murar को डाल दिया है कुकर में। अब इसमें डेढ़ लीटर पानी डालेंगे। इसमें आधा चम्मच नमक डाल देंगे। नमक डालने से क्या होता है, murar अच्छे से गल भी जाती है और इसमें नमक का टेस्ट भी अच्छा आ जाता है। तो हम कुकर का ढक्कन लगा देते हैं। अब हम रखते हैं साइड में। कुछ मसाले लिए हैं। आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, आधा चम्मच गरम मसाला लिया है, एक चम्मच स्वाद अनुसार नमक लिया है, आधा चम्मच चाट मसाला लिया है।
ये खाने वाली चम्मच से हमने चार चम्मच खड़ा धनिया लिया है। ये देखिए सूखा वाला धनिया है। एक चम्मच जीरा लिया है। ये देखिए, अब हम दोनों को मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अब इनको रखते हैं हम साइड में। ये हमने डेढ़ कप चने की दाल ली है। चने की दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे और फिर दो घंटे के लिए भीगने के लिए रख देंगे। तो ये देखिए, हमने चने की दाल को पहले से भीगने के लिए रख दिया था। ये देखिए कितने अच्छे से फूल गई है। अब हम दाल को एक प्लेट में निकालते जाएँगे इस तरह से, क्योंकि इसमें बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए। तो देखिए हमने सारी दाल को प्लेट में इस तरह से निकाल लिया है। अब चलते हैं गैस पर। गैस पर हमने एक फ्राई पैन रखा है और गैस को ऑन कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम ही रखना है। अब हमने जो खड़ा धनिया और जीरा लिया था, उसको फ्राई पैन में डाल देंगे। अब इस तरह से एक दो मिनट तक चला लेना है। जब तक धनिया का कलर हल्का सा चेंज नहीं हो जाता है, जब तक इस तरह से भून लेंगे। तो देखिए, कलर हल्का सा चेंज हो गया है, इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगी है। अब इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं, गैस को ऑफ़ कर देंगे। अब गैस को ऑन करके चने की दाल को ड्राई रोस्ट कर लेते हैं फ्राई पैन में। तो देखिए, इस तरह से सारी चने की दाल डाल देना है। अब हम चने की दाल को इस तरह से तीन से चार मिनट तक ड्राई रोस्ट कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। ये देखिए दाल का कलर चेंज हो गया है। दाल अच्छे से ड्राई रोस्ट हो गई है। गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए एक एक दाना खिला खिला हो गया है। इस तरह की दाल होना चाहिए। अब हम चने की दाल को एक बर्तन में इस तरह से निकालते जाएँगे।
अब हम murar को उबाल लेते हैं। छह सीटी होने तक murar को उबालने देंगे। अब हम मिक्सी के जार में चने की दाल को डाल देंगे। आठ दस लहसुन की कलियाँ डाल देंगे छील के। तीन हमने अदरक के टुकड़े डाले हैं। चार हरी मिर्च तोड़कर डाली है। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो स्किप कर सकते हैं। अब हम दाल को पीस लेते हैं। ये देखिए दाल अच्छे से पिस गई है। इस तरह की दाल पीसना है आपको। अब हम प्लेट में निकाल लेते हैं। बची हुई दाल को भी पीस लेंगे हम। अब हमने खड़ा धनिया और जीरे को भी दरबरा कूट लिया है। देखिए इस तरह का। ये देखिए, कुकर में छह सीटी हो गई हैं। अब हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। ये देखिए कुकर ठंडा हो गया था। अब हम खोलकर murar को चेक कर लेते हैं इस तरह से। देखिए murar अच्छे से गल गई है। अब हम किसी बर्तन में इस तरह से निकाल लेंगे। आप छन्नी में भी निकाल कर रख सकते हैं जिससे इसका पानी निकल जाए। तो हम सारी murar निकाल लेते हैं। ये देखिए सारी murar का हमने पानी निकाल दिया है। ये हमने इस तरह का चौपर लिया है। murar को हम इसमें डालकर चॉप कर लेते हैं। तो देखिए इस तरह से आप मिक्सी में बिल्कुल ना पीसें। मिक्सी में पीसने से murar लिसी लिसी हो जाएगी और इसके कबाब बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे। तो देखिए इस तरह का ड्राई रखना है आपको। तो हम सारी murar इस तरह से चॉप कर लेते हैं। अब हम इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखिए इस तरह की आपको चॉप करना है murar को। अब हमने जो दाल पीस कर रखी थी वो मिक्स कर लेंगे इसमें।
अब आधा चम्मच लाल मिर्च डालेंगे, आधा चम्मच गरम मसाला डाल देंगे, एक चम्मच स्वाद अनुसार नमक डालेंगे इसमें, आधा चम्मच चाट मसाला डालेंगे। आप चाट मसाला की जगह नींबू का रस भी डाल सकते हैं। ये हमने खड़ा धनिया और जीरे को कूट कर रखा था, वो डाल देते हैं। अब सारी चीज़ों को हाथों से अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इस तरह से। तो ये देखिए हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। अब इस तरह से दोनों हाथों में लगा लेंगे। देखिए इस तरह से लगा लेना है, जिससे कि हम कबाब बनाए तो हाथों में चिपके नहीं। अब हम इस तरह से गोल गोल बॉल सी बना लेंगे और इस तरह से चपटा कर देंगे। तो देखिए इस तरह से बनाना है। अब हम दूसरा भी आपको बनाकर दिखाते हैं। तो इस तरह से आप गोल बनाइए पहले और फिर इस तरह से चपटा कर दीजिए। ये कबाब खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो आपके कबाब बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। आप ज़रूर बनाकर देखिए, कोई ये बता भी नहीं पाएगा कि आपने murar से ये कबाब बनाए हैं। तो देखिए इस तरह से हम सारे कबाब बना लेते हैं, फिर आपको आगे बताते हैं। तो देखिए हमने सारे कबाब इस तरह से बना लिए हैं। ये बनाने में बिल्कुल फटते भी नहीं हैं। तो देखिए कितने अच्छे बने हैं। अब चलते हैं इनको फ्राई करने। अब गैस को ऑन कर लेंगे। ये हम रिफाइंड ऑयल डाल रहे हैं। ये देखिए तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम एक एक कबाब इस तरह से डालते जाएंगे।
और इस तरह से झरी से हम बीच में करते जाएँगे कि जिससे कि ये अच्छे से पक जाएँ। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। गैस की फ्लेम मीडियम रखने से ये कबाब अंदर तक पक जाएँगे और बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। तो इसी तरह से पलट पलट कर फ्राई कर लेते हैं। ये देखिए, ब्राउन हो गए हैं ऊपर से। ये अंदर तक पक चुके हैं। अब इनको प्लेट में निकालते जाएँगे। इसी तरह से हम सारे कबाब निकाल लेते हैं। कबाब बनकर हमारे रेडी हो गए हैं। अब हम आपको तोड़कर दिखाते हैं, ये अंदर से पक चुके हैं और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं।